नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप News4Nation पर हैं। कांग्रेस में शामिल होने के महज तीन साल के बाद ही अब हार्दिक पटेल जो है एक बार फिर से जो है कांग्रेस का साथ छोड़ने के लिए तैयार होते नजर आ रहे हैं और बड़ी बात यह है कि अब वो बीजेपी के साथ आने वाले हैं। गुजरात के अंदर में जिस हार्दिक पटेल ने पटेल आंदोलन की शुरुआत की, उसको लीड किया, जिसकी वजह से वहां पर हिंसा हुई, इन तमाम तरह के जो है कि राजनीतिक हथकंडे अपनाए गए उनकी तरफ से बीजेपी के खिलाफ, लेकिन अब वो बीजेपी की तरफ मोहित होते नजर आ रहे हैं। और बड़ी बात यह है कि बहुत जल्द बीजेपी में जा सकते हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक दिल्ली में उनकी बीजेपी के बड़े नेताओं के साथ बातचीत हो चुकी है और कांग्रेस में युवा नेताओं या नेतृत्व को जिस तरीके से नजरअंदाज किया जा रहा है, उन तमाम चीजों से वो बेहद आहत हैं। साल दो हज़ार बाईस के अंत में गुजरात में विधानसभा के चुनाव होने हैं और उन चुनावों से ठीक पहले अगर हार्दिक पटेल बीजेपी में जाते हैं तो कांग्रेस को चुनाव के पहले ये गुजरात के अंदर सबसे बड़ा एक तरीके से कहें कि झटका होगा, क्योंकि कांग्रेस वहां पर कमबैक करने की तैयारी कर रही है। नरेंद्र मोदी के गुजरात छोड़ने के बाद से वहां पर जो बीजेपी है उसकी हालत बहुत बेहतर नहीं कही जा सकती। वहां पर उसकी ताकत लगातार कम होती जा रही है। आम आदमी पार्टी समेत कई क्षेत्रीय दूसरी जो पार्टियां हैं उसका हस्तक्षेप बढ़ रहा है वहां के स्थानीय निकायों में। और अब वहां पर अगर हार्दिक पटेल जो है कांग्रेस का साथ छोड़ते हैं तो कांग्रेस के लिए एक बड़ा झटका होगा। तो बता दें कि कांग्रेस में शामिल होने के तीन साल बाद ही जो अटकलें हैं वो तेज हो गई हैं। पट्टीदार आरक्षण आंदोलन के नेता रहे हार्दिक पटेल भाजपा ज्वाइन कर सकते हैं। वही समय गुजरात कांग्रेस के कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष भी हैं। हालांकि उन्होंने शुक्र, बीते शुक्रवार को ये कहा था कि इस मसले पर बीजेपी से भी कोई बातचीत नहीं हुई है, लेकिन एक टीवी इंटरव्यू और फिर सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ये साफ हुआ है कि पार्टी के युवा नेताओं की कोई कदर नहीं है। पार्टी मेरे साथ भी वही कर रही है जो राजस्थान में सचिन पायलट के साथ साथ ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ किया गया। क्या वो भाजपा में जा रहे हैं? इस सवाल के जवाब में हार्दिक पटेल ने कहा है कि भाजपा में शामिल होने का कोई विचार फिलहाल तो नहीं है, लेकिन राजनीतिक संभावनाओं का खेल है और जब भी मैं ऐसा कोई राजनीतिक निर्णय लूंगा तो वैसी स्थिति के बारे में सबको बताऊंगा। अगर मैं लोगों के हित में ऐसा निर्णय लेता हूं तो मैं घोषणा करने में संकोच भी नहीं करूंगा। उन्होंने ये भी कहा कि मैं जो भी फैसला करूंगा वह गुजरात के लोगों के हित में होगा। खुद को हिंदुवादी नेता कहे जाने के बारे में विस्तार से पूछने पर हार्दिक पटेल ने कहा कि मैं रघुवंशी वंश से हूँ, हम लवकुश के वंशज हैं और हम भगवान राम, भगवान शिव और देवी देवताओं का सम्मान करते हैं। हम हिंदू को संरक्षित करने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। मुझे हिंदू होने पर गर्व भी है। राज्य में भाजपा सरकार की नीतियों की सराहना करने पर पटेल ने कहा कि मैंने यह पूरी ईमानदारी से कहा है कि विरोधी की ताकत को स्वीकार करना ही उचित है, चाहे वह भाजपा हो या सपा या कोई अन्य पार्टी। कुछ चीज़ें हैं जो हम उनसे सीख सकते हैं और अपनी अपना सकते हैं। हमें लोगों की समस्याओं को आवाज़ देने के लिए अपनी राजनीतिक जो है बताने बनाते समय ऐसी ताकत या ऐसी बातों का इस्तेमाल करना चाहिए।
तो हार्दिक पटेल जो है वो कांग्रेस से नाराज चल रहे हैं। दरअसल हार्दिक पटेल जब कांग्रेस में आए तो उसके बाद इस बात की चर्चा बहुत तेज हुई कि आ, उनको पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष बनाया जाएगा, लेकिन वो फिलहाल कार्यकारी अध्यक्ष के तौर पर ही वहां पर काम कर रहे हैं। साल 2022 के आखिर में वहां की विधानसभा जो है उसके लिए चुनाव होने हैं और क्योंकि अगर बात करें गुजरात की तो वहाँ पर फरवरी 2023 में मौजूदा जो सरकार है उसका कार्यकाल पूरा हो रहा है और वहां पर एक सौ बिरासी विधानसभा सीटों वाले गुजरात विधानसभा के अंदर में बिरानवे सीटें चाहिए सरकार बनाने के लिए और हार्दिक पटेल ने पटेल आंदोलन के बाद वहां पर बीजेपी की जमीन थोड़ी सी कमजोर कर दी थी। हालांकि नरेंद्र मोदी, अमित शाह समेत तमाम दिग्गजों ने आखिरी वक्त में मोर्चा संभाला, जिसकी वजह से वहां पर बहुत मुश्किल से बीजेपी की सरकार बनी। लेकिन हार्दिक पटेल अगर, अगर कांग्रेस का साथ छोड़कर के बीजेपी के हाथ को मजबूत करते हैं तो बीजेपी के लिए ये फायदा हो सकता है। हालांकि जो आला कमान है उनसे हार्दिक पटेल की जो है बातचीत चल रही है और वो कब आएंगे और किन शर्तों पर आएंगे इस पर अभी तक औपचारिक रूप से कुछ भी नहीं कहा गया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।